Hello friends, this is Rohit Gupta, welcome to my channel crack competition. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इंडियन कोस्ट गार्ड की भारतीय तटरक्षक की एक नई भर्ती के बारे में, जो कि ground duty and technical branch और जो कि डोमेस्टिक ब्रांच की आपकी recruitment रखी गई है। तो उस डिटेल में हम भर्ती के बारे में जानने वाले हैं। तो जितने भी दसवीं पास बारहवीं पास कैंडिडेट हैं, आप सभी के लिए अच्छी वैकेंसीज आज की इस वीडियो में हम लेके आए हैं और समय समय पर लाते रहते हैं। तो वीडियो को लाइक कर देना है, कंप्लीट देखना है सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। तो जैसा कि आप सभी को मालूम ही होगा, ministry of defence की आपकी recruitment है इंडियन कोस्ट गार्ड, भारतीय तटरक्षक बल, Navik GD NDB domestic branch and general duty की recruitment है, 2023 की भर्ती है। तो लाइक कर देना, अभी तक भी काफ़ी लोगों ने लाइक नहीं किया वीडियो को, जिससे कि हम आपको सपोर्ट मिलता है, हमारे चैनल को मोटिवेशन मिलता है, जिससे कि आपके लिए अच्छी अच्छी videos latest नोटिफिकेशन की एकदम टाइम टू टाइम लेते रहे, आते रहें समय समय पर। एंड सब्सक्राइब जरूर करा करें। सब्सक्राइब करने का बेनिफिट ये है कि आपको जो भी वैकेंसीज की अपडेट होती है हमारे चैनल जैसे ही अपलोड करता है वीडियो, आपको एकदम सबसे फास्टेस्ट अपडेट मिलेगी। तो जिससे कि आपकी जो भी बेनिफिशियल वैकेंसीज हैं आप उसके लिए जल्द से जल्द अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और आप अपनी तैयारी में लग सकते हैं। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि कोई भी वैकेंसी अगर आपके स्टेट में आती है तो मिस ना हो। तो हमारा चैनल जो भी है ना, स्पेशली ऑल इंडिया की recruitment कवर करता है, सभी स्टेट एंड सिटी की, ऑफलाइन भी और ऑनलाइन भी। तो ऐसी ऐसी वैकेंसी कोई भी मिस नहीं होगी हमारे चैनल से अगर आप सब्सक्राइब करते हो तो। साथ ही WhatsApp Telegram group पर भी ज्वाइन हो जाएँ, जिससे कि वैकेंसीज की बेनिफिशियल अपडेट वहाँ पर आपको प्रोवाइड की जाती है, बेनिफिशियल कंटेंट प्रोवाइड किया जाता है, तो वहाँ पर जरूर ज्वाइन हो जाना। Government of India ministry of defence की recruitment है। इंपॉर्टेंट डेट्स की मैं बात करूँ तो इसके जो फॉर्म वगैरह स्टार्ट होंगे ऑनलाइन वेबसाइट पे छः फरवरी 2023 से इसके एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट की मैं बात करूँ तो 16 फरवरी 2023। तो इस दौरान अपना 10 दिन के अंदर अंदर अपना फॉर्म फिलअप कर सकते हो। 10 दिन आपको समय मिलने वाला है, जो कि इंडियन कोस्ट गार्ड ICG की वैकेंसी है। सोलह सोलह फरवरी से पहले पहले रजिस्ट्रेशन कर सकते हो और अप्लाई कर सकते हो वेबसाइट पे। इसके लिए सिर्फ आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन देने हैं, कोई भी ऑफलाइन फॉर्म आपको इसमें आवेदन नहीं देना है। तो सिर्फ इजीली प्रोसेस है, अपना फॉर्म फिलअप करके अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन दे सकते हैं। एज लिमिट की मैं बात करूं तो अगर आप इस एज लिमिट के टेन्योर में आते हैं, जो कि 18 से 22 साल है, अगर आप इस दौरान अपने आते हैं एज लिमिट, तो 18 से 22 साल के जितने भी इंटरेस्टेड एंड एलिजिबल कैंडिडेट हैं, आप इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकते हैं। Navik GD and DB branch है, जो कि 1 सितंबर 2001 से लेकर 31 अगस्त 2005 तक के दौरान अपना जो भी आते हैं, इंडियन सिटीज़न है, कैंडिडेट हैं, इंटरेस्टेड है, एप्लीकेशन देना चाहते हैं इस भर्ती के लिए आवेदन दे सकते हैं। बाकी इस भर्ती से रिलेटेड कोई अदर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, और साथ ही आपको इस भर्ती से रिलेटेड आने वाले videos में हम आपको अपडेट दिया करेंगे। तो आपको सब्सक्राइब करना है, किस तरीके से एग्जाम पैटर्न सिलेबस आपको देखने को मिलेगा, तैयारी किस तरीके से आपको करनी है, क्वेश्चंस किस तरीके से आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, तो सभी अच्छी अच्छी बेनिफिशियल कंटेंट हमारे को हमारे चैनल आपको इस पे आपसे प्रोवाइड करने वाला है। तो सब्सक्राइब ज़रूर करा करें। एप्लीकेशन फ़ीस की मैं बात करूँ, जनरल OBC EWS candidate के लिए थ्री हंड्रेड रुपीज़ की फ़ीस पेमेंट आपकी रखी गई है। बाकी जो भी schedule caste and schedule tribe से बिलोंग करता है उनके लिए कोई भी फ़ीस नहीं रखी गई है।
तो अगर आप general OBC and EWS से हो तो तीन सौ रुपये की फ़ीस आपकी लगने वाली है। एस सी एस टी के लिए कोई भी चार्जेस आपका नहीं लगने वाला है। सिंपली आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन देने हैं और ऑफलाइन आवेदन नहीं देना है इस भर्ती के लिए। सैलरी की अगर मैं बात करूं तो सैलरी आपकी जो रहने वाली है navik general duty की पोस्ट है, जिसमें आपका बेसिक पे होता है इक्कीस सात सौ, लेवल थ्री की सैलरी मिलती है, plus dearness allowance plus other allowance based on the nature of duty and place of posting. तो जो भी है आपके डियरनेस अलाउंस होते हैं और काफ़ी सारे अलाउंस होते हैं, जिसमें अगर मैं बात करूँ travelling allowance and house rent allowance and और भी अलाउंस ऐड होते हैं, और जिस भी सिटी में आपकी पोस्टिंग है स्टेट में उसके हिसाब से और एक्स्ट्रा अलाउंस आपको मिल सकते हैं। तो ये आपकी जनरल ड्यूटी की पोस्ट है नाविक की, as it is domestic branch में। डोमेस्टिक ब्रांच में आपकी क्या क्या चीज़ आते हैं वो भी हम आपको आने वाली वीडियो में बता देंगे कि किस पोस्ट पर क्या क्या काम होता है डोमेस्टिक ब्रांच में। अगर आप एप्लीकेशन देना चाहते हो क्या काम करना पड़ेगा, अगर आप navik general duty की पोस्ट पर काम करना चाहते हो तो क्या काम करना पड़ेगा। तो सभी के लिए सब्सक्राइब करें, बेनिफिशियल कंटेंट हमारा चैनल प्रोवाइड करेगा आप सभी को और सारी इन्फॉर्मेशन एकदम टाइम टू टाइम आपको देगा। जैसे as it is D B की पोस्ट है, इसमें भी लेवल थ्री की सैलरी इक्कीस सात सौ आपकी सैलरी मिलने वाली है। नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की अगर मैं बात करूँ तो दो सौ पचपन भर्ती रखी गई हैं। ऑल ओवर इंडिया में दो सौ पचपन भर्ती रखी गई हैं, जिसमें navik general duty की पोस्ट है। जनरल के लिए अठासी, ओबीसी के लिए इकसठ, एससी के लिए बत्तीस, एसटी के लिए बाईस, ईडब्ल्यूएस के लिए बाईस। दो सौ पच्चीस recruitment navik general duty की पोस्ट है। डोमेस्टिक ब्रांच में आपकी भर्ती कम निकलती है हमेशा, लेवल इसमें लेवल थ्री की सैलरी है और बारह पोस्ट है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए दस है, एससी के लिए चार हैं, एसटी के लिए दो हैं, ईडब्ल्यूएस के लिए दो हैं। Total number of vacancies domestic branch तीस, तो आपकी दो सौ पच्चीस प्लस तीस, तो आपकी ये प्लस आप कर सकते हो पाँच और दो सौ पचपन पोस्ट पर आपकी recruitment रखी गई है दोनों पोस्ट की। एलिजिबिलिटी कंडीशन की मैं बात करूं, जैसा कि आपको पता होगा जो कि एप्लीकेशन देते ही हैं पहले से, नाविक जीटी जो कि जनरल ड्यूटी की पोस्ट है, दो सौ पच्चीस भर्ती इसमें रखी गई है। आपने इसमें ट्वेल्थ पास मांगी जाती है साइंस स्ट्रीम से, बारहवीं पास आपने कर रखी हो साइंस स्ट्रीम से, किसी भी बोर्ड से, यूनिवर्सिटी से, मैथ एंड फिजिक्स आपके पास होना चाहिए। और navik domestic branch में सिर्फ यही होता है, चालीस पोस्ट हैं और दसवीं पास आपने कर रखी है, सिर्फ दसवीं पास, कोई भी क्वालिफिकेशन, ये क्वालिफिकेशन दसवीं पास, एक्सपीरियंस वगैरह नहीं मांगा गया इसमें। फिजिकल फिटनेस टेस्ट सोलह सौ मीटर की रेस होगी, सात मिनट के अंदर करने पड़ेंगे, बीस स्क्वाट्स होंगे, दस पुशअप्स होंगे, हाइट मिनिमम वन फिफ्टी सेवन है, इससे कम हाइट नहीं होनी चाहिए आपकी। तो ये फिजिकल स्ट्रक्चर मैंने बता दिया। तो आपकी जो भी अपना रिटन एग्जामिनेशन होगा, नेक्स्ट आफ्टर आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, उसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होएगा। बाकी ऐसी डेली बेसिस पे वैकेंसीज हमारे चैनल कवर करता है। लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर करें और Telegram Group पर ज़रूर ज्वाइन हो जाए बेनिफिशियल वैकेंसीज के अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। And thanks for watching this video.